मैं Manish Shahi Third Eye Astro Research Center की सीरीज़ में आपका welcome करता हूँ। बहुत सारी चीज़ों को लेकर, बहुत सारे मिसकंसेप्शंस को लेकर हम आज कई सारे ऐसी चीज़ों को क्लियर करेंगे जो आम तौर पर एस्ट्रोलॉजी के स्टूडेंट्स और एस्ट्रोलॉजी के टीचर्स को लेकर काफ़ी सारी कंफ्यूज करती हैं। ये सीरीज़ हमारी बहुत धीरे-धीरे आगे बढ़ेगी, लेकिन हमें इस चीज़ को बहुत ही ध्यान से समझना होगा। हमारे लिए सबसे पहले एस्ट्रोलॉजिकली लैंग्वेज के अंदर सबसे ज़रूरी जो हाउस होता है वो होता है हमारा फर्स्ट हाउस। फर्स्ट हाउस को लगन कहा जाता है, असेंडेंट कहा जाता है, या आम भाषा में कहा जाए जहां पर हमारा जन्म होता है या हमारे सेल्फ के बारे में या सेल्फ रिस्पेक्ट के बारे में अगर बात करें तो वो हमारा हमेशा ही पहले घर से आता है। बहुत सारी चीज़ों को लेकर हमारी ज़िंदगी में, कई रिश्तों को लेकर, हमारी ज़िंदगी में बहुत सारी ऑक्यूपेशंस को लेकर, हमारी ज़िंदगी में बहुत सारी ऐसी वर्चुअल चीज़ों को लेकर जो हमारे साथ लिंक करती हैं, जिसमें फिजिकल, मेंटल और रिश्तेदारी, कारोबार, स्टडी, बहुत सारी चीज़ों को लेकर लिंक किया जा सकता है। अगर हम एस्ट्रोलॉजिकल चीज़ों के अंदर सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट हाउस को समझने की कोशिश करें तो हम ज्योतिष के कई सारी चीज़ों को क्लियर कर सकते हैं। सबसे पहली बात, फर्स्ट हाउस से आता क्या है? फर्स्ट हाउस हमारे सेल्फ या सेल्फ रिस्पेक्ट को रिप्रेजेंट करता है। यहाँ के तीन कारक बहुत ही मेन होते हैं, जैसे कि हमारे हेल्थ का कारक ग्रह हमारा सूर्य, हमारी नेचर का कारक ग्रह हमारा चंद्रमा, और हमारी खोपड़ी का, हमारी स्कल का जो प्लैनेट होता है वो होता है मंगल। अगर हम इन चीज़ों में लेकर चलें तो यहाँ से बहुत सारे रिश्ते भी आते हैं। अगर रिश्तों की बात करें, ये, ये घर हमारी दादी का घर होता है और हमारे नाना जी का घर होता है। दूसरी चीज़ों में ये हमारे स्वभाव को रिप्रेजेंट करता है, हमारी फीलिंग्स को रिप्रेजेंट करता है, या आम सी भाषा में देखा जाए, हम जो ड्रीम्स आते हैं हमें, हमारे ड्रीम्स की कैटेगरी को रिप्रेजेंट करता है। इन सारी चीज़ों को लेकर हम कई सारी चीज़ों के साथ समझते हैं इसे। हमारे पहले घर का मालिक, एस्ट्रोलॉजी करने वाले लोग आमतौर पर समझते होंगे कि हमारे फर्स्ट हाउस में हाउस का नंबर तो हमेशा फिक्स रहता है, लेकिन यहाँ पर जैसे जैसे नंबर चेंज होते रहते हैं हमारे पहले घर का मालिक चेंज होता रहता है। उसी प्रकार जैसे अगर पहले घर में एक नंबर राशि है तो उसका मालिक मंगल, दो का शुक्र, तीन का बुध, चार का चंद्रमा, पाँच का सूर्य, छः का फिर से बुध, सात का शुक्र, आठ का मंगल, नौ का गुरु, दस और ग्यारह का शनि, बारह का गुरु ग्रह। जो नंबर हमारे पहले घर में होगा वो हमारे पहले घर को सिग्निफाई करेगा। लेकिन ये चीज़ें तो हम आमतौर पर कई सारी वीडियोस के अंदर या एकेडमिकली लर्निंग में समझ पाते हैं, लेकिन एक बात का बहुत बड़ा ध्यान रखना है, ये घर में सबसे बड़ी चीज़ होती है हमारी हेल्थ को लेकर। अगर हम अपनी हेल्थ की बात करें तो हमारा लग्न ही हमारे सेल्फ को रिप्रेजेंट करता है। हमारा लग्न लॉर्ड जिस घर के अंदर पीड़ित होकर बैठता है उसी घर के रिलेटेड हमें आमतौर पर प्रॉब्लम या पीड़ा देता है। अगर हमारे लग्न का मालिक किसी भी घर में स्ट्रॉन्ग या उच्च का होकर बैठ जाएगा तो हम ये कह सकते हैं कि वो अंग हमारी बॉडी का सबसे स्ट्रॉन्ग अंग माना जाता है।
कारोबार के लिए हर घर रिस्पॉन्सिबल होता है। आम भाषा में कहा जाए, अगर आपका लग्न स्ट्रांग है तो आप ऐसा वो सारे कार्य कर सकते हो जिसमें सिर्फ आपकी ही इन्वॉल्वमेंट होती है। एग्जाम्पल के तौर पर अगर मान लीजिए आप एथलीट हैं, आप रेस लगाते हैं, आप रेसलर हैं, आप मैनेजर हैं, ये ऐसे वो सारे कारोबार हैं जिसके अंदर आपकी सिर्फ और सिर्फ सेल्फ की इन्वॉल्वमेंट ही देखी जाती है। हमारे लग्न का अलग-अलग घरों में बैठना अलग-अलग चीज़ों को सिग्निफाई करता है। जैसे मान लीजिए लगन का मालिक लगन में ही बैठा है तो ऐसी पोजीशन में ऐसे लोग थोड़े सेल्फ सेंटर्ड होते हैं, लेकिन हेल्थ को लेकर इनको रिजल्ट्स बहुत अच्छे आते हैं। आमतौर पर आप देखेंगे जिन लोगों का लग्न का मालिक पांचवें या आठवें घर में बैठ जाता है, ऐसे लोग आमतौर पर बड़ी जल्दी गुस्से में आ जाते हैं। हमारा लग्न जिस घर के साथ लिंक करता है, हमारा पूरा का पूरा फोकस या पूरा का पूरा ध्यान उसी घर के साथ हो जाता है। अगर हम अपने लग्न की बात करें, हमारा लग्न मान लीजिए अगर चौथे घर में है, प्लैनेट कोई भी हो सकता है, तो आप देखेंगे वो जातक अपने मदर के साथ ज़्यादा अटैच हो जाता है। हमारे लग्न का किसी भी घर में बैठना हमारे पूरे के पूरे ध्यान को उसी प्रकार फोकस कर देता है। अगर मान लीजिए हमारे लग्न का मालिक ग्यारहवें घर में चला जाता है, तो ऐसे जातक थोड़े से एम्बिशियस आम लोगों से ज़्यादा होते हैं, या इन लोगों की जो एक्सपेक्टेशंस होती हैं आम लोगों से ज़्यादा होती हैं। अगर आम सी भाषा में देखा जाए, मान लीजिए अगर किसी का भी लगन का मालिक दो नंबर है, तो दो नंबर की बात की जाए तो लगन का जो मालिक है वो वीनस हो गया। अब एक चीज़ को हमें बड़े ध्यान से देना है कि हमारे लगन का मालिक वीनस अगर पांचवें घर में बैठ जाएगा तो आमतौर पर हमें पेट के रिलेटेड प्रॉब्लम देगा, क्योंकि लगन का जो मालिक है वीनस वो हमारे फिफ्थ हाउस में वीक होकर बैठा है। सबसे पहले आप सभी लोग बारह के बारह घरों में हमारे जो अंग होते हैं उनको लिखिए। पहला घर हमारे हेड को, दूसरा घर हमारी आईज को, हमारे फेस को, हमारे लिप्स को, हमारी नोज़ को, तीसरा घर हमारे शोल्डर्स को, फोर्थ हाउस हमारी चेस्ट को, फिफ्थ हाउस हमारे पेट को, सिक्स्थ हाउस हमारे लोअर स्टमक को, सेवन्थ हाउस हमारे यूरिनरी ट्रैक को, एट्थ हाउस हमारे गुदा द्वार को, lower portion of our body को, नाइन्थ हाउस हमारे थाइज को, टेंथ हाउस हमारे नीज को, इलेवेंथ हाउस हमारी लेग्स को और ट्वेल्थ हाउस हमारे पैरों को रिप्रेजेंट करता है। हमारे लग्न का मालिक जिस घर में नीच का होकर बैठेगा, जैसे पांचवा घर हमारे पेट का घर है, तो यहाँ पर हमारा जो लग्न है वो पेट वाले घर में नीच का होकर बैठा है। That means जातक को जो प्रॉब्लम होगी पेट के रिलेटेड हो जाएगी। लेकिन अगर मैं इसी को आगे बढ़कर देखूं तो हमारे जो लग्न का लॉर्ड है, अगर मैं लग्न को चेंज कर दूं तो यहाँ पर यह कहा जा सकता है, मान लीजिए एक नंबर लगन है, हम लोगों ने अभी क्या समझा, हम लोगों ने ये समझा कि हमारा जो लग्न है उसका मालिक मंगल है, क्योंकि जैसे मैंने आप सभी को कहा कि सूर्य की फाइव नंबर साइन, मून की फोर, मार्स की वन और एट, मरकरी की तीन और छः, जुपिटर की नौ और बारह, वीनस की दो और सात, सैटर्न की दस और ग्यारह है। अब इसमें जो फर्स्ट हाउस है जो हमारे सेल्फ को रिप्रेजेंट कर रहा है, मान लीजिए ये खराब होकर बैठा है। ज्योतिष के जानकार लोगों को इतना पता होगा कि जो मंगल है वो चार नंबर राशि में नीच होता है। अगर मार्स यहाँ बैठ गया तो ये हमारी चेस्ट का घर होता है, हमारी छाती का घर होता है। तो यहाँ पर जो प्रॉब्लम आएगी, जो पीड़ा होगी, वो चेस्ट में होगी। यही मंगल अगर यहाँ पर आकर बैठ जाएगा, इसी प्रकार हमने समझा कि ये हमारे नीज का घर होता है, इसका मतलब ऐसे लोगों के नीज में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। हमारे लग्न में ग्रहों का प्रभाव ही तो बताएगा कि हम लोगों का कैसे कैसे रिजल्ट आएगा हमारे स्वभाव को लेकर और हमारी हेल्थ को लेकर। स्वभाव में एक बेसिक ट्रेट्स तो हमारे हमेशा रहते हैं, लेकिन समय दर समय हमारी दशा के अकॉर्डिंग वो चीज़ें आमतौर पर बदलती रहती हैं। लेकिन ज्योतिष जैसे इतने बड़े समुद्र जैसे विषय में हमें बहुत प्रैक्टिस करनी पड़ती है, तब हम धीरे-धीरे पकड़ रख पाते हैं और ये चीज़ों की डायरेक्शन एक लाइफ चेंजिंग भी होती है। इसके अलावा अगर आगे बढ़कर इस चीज़ को और अच्छे तरीके से देखा जाए तो मैं ये कहूँगा कि हमारा लगन कुंडली, हमारी चंद्र कुंडली और हमारी सूर्य कुंडली, मान लीजिए हमने किसी की सुंदरता के बारे में बात करनी है तो हमें लगन कुंडली तो हम लोगों को पता है, वो तो हम लोग कास्ट करते हैं। चंद्र कुंडली का मतलब है हमारा जिस राशि में चंद्रमा है वही लगन हमें बना लेना होता है। जैसे मान लीजिए किसी का टेन नंबर साइन में मून बैठा है तो लगन दस नंबर का बन जाएगा और प्लैनेट उसी उसी राशियों में भर दिए जाते हैं। सूर्य भी जिस राशि में प्लेस्ड होगा उसी राशि से ही लगन बना दिया जाता है। मान लीजिए किसी इंसान की लुक्स के बारे में या ब्यूटी के बारे में हमें पता करना है तो हमें लगन कुंडली का भी सेकंड हाउस कंसीडर करना होगा, चंद्र कुंडली का भी सेकंड हाउस कंसीडर करना होगा और सूर्य कुंडली का भी सेकंड हाउस कंसीडर करना होगा। अगर हमारे लगन, चंद्र और सूर्य कुंडली तीनों में से ही सेकंड हाउस की प्लेसमेंट बहुत अच्छी होती है, वो प्लेसमेंट अच्छी या बुरी कैसे होती है वो जैसे जैसे हम लोग इस सीरीज़ को आगे बढ़ाएंगे आपको क्लैरिटी हो जाएगी। लेकिन किसी भी ग्रह का उच्च का होना, नीच का होना, अपनी राशि का होना, ये सारी चीज़ें किसी ग्रह को अच्छा बनाते हैं। लेकिन ये एक टूल्स है, आगे जाकर ये टूल्स और ज़्यादा अप्लाई होते जाएंगे और आप लोगों को और ज़्यादा क्लैरिटी होती जाएगी। लेकिन आप इस सीरीज़ को एज it is आगे पढ़ते रहें और कोशिश ज़रूर करें कि इसको नोट डाउन करते रहें। इसी प्रकार हमारा लग्न हमारी हाइट को रिप्रेजेंट करता है। अगर आपके लग्न के अंदर गुरु जैसे, शनि जैसे बड़े प्लैनेट का प्रभाव होगा तो आपकी हाइट बड़ी होती है। बुध जैसे, चंद्र जैसे, शुक्र जैसे ग्रहों का प्रभाव होता है तो आपकी हाइट छोटी होती है। अगर मिले जुले ग्रहों का प्रभाव होता है तो आपकी हाइट एवरेज होती है।
इस प्रकार लगन को लेकर, हर चीज़ को लेकर अलग-अलग नेचर, अलग-अलग रिश्ते, अलग-अलग स्वभाव और उसकी प्लेसमेंट किन घरों में है, इन चीज़ों को लेकर हम बहुत आगे बढ़ते रहेंगे। इस सीरीज़ को आप लोग ऐसे ज़रूर देखते रहिए। आप जितना ज़्यादा इन सीरीज़ को बार-बार बार-बार लर्न करेंगे, बार-बार देखेंगे, बार-बार समझेंगे, एक-एक घर को उतनी ही क्लैरिटी होगी। इसी प्रकार हम राशियों को इलेबोरेट करेंगे, इसी प्रकार हम लोग प्लैनेट्स को इलेबोरेट करेंगे। आप इन चीज़ों को देखते रहें और नोट करते रहें। लेकिन हम लोगों ने आप सभी के मैसेजेस के बाद ये डिसाइड किया है, या हमारे वैसे भी ये कोर्सेज आते रहते हैं, हम लोग एक पंद्रह क्लासेस का, मतलब एक महीने में पंद्रह क्लासेस का एक कोर्स लेकर आ रहे हैं, जिसकी रजिस्ट्रेशन फ़ीस सिर्फ और सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ होती है। अगर आप अपने उस वन मंथ के कोर्स के लिए इनरोल करवाना चाहते हैं तो आप हमारे नंबर पर मैसेज कर सकते हो या अपना नाम हमें सेंड कर दीजिए, हम आपको इनरोल कर देंगे। तो इस प्रकार ये जो हम स्टडी कर रहे हैं ये काफ़ी लंबी और काफ़ी एलेबोरेट होती है। उस कंटेंट के अंदर आप अपने होरोस्कोप को कैसे लिंक कर पाएंगे और आपकी जो जो क्वेरीज होंगी, हमारी कोशिश रहेगी उन क्वेरीज को आंसर करने की। दिल से इस विषय को पढ़ते रहें, दिल से समझते रहें, बार-बार लिखें, बार-बार पढ़ें, बार-बार समझें, क्योंकि ये विषय एक बहुत ही विशाल और बहुत ही लाइफ चेंजिंग सब्जेक्ट होता है। हमारी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कोशिश करें, आपका कमेंट हमारे लिए एक बहुत बड़ी अहमियत रखता है। Thank you so much.